अत्याक्ष्ट महोदे आपने मुझे बोलने कैजाज़त दिया मैं आपकी अभारी हूँ भरतिया राश्टिया कांगरिस के तराफ मैं नारी शक्ती बंदन अदिनियम दो हजाद तेज के समार्तन में कड़ी हुई दूए से बड़ी हुई रसोई से लेकर रोश्टिय से जगमगाती हुई स्टेडियम तक भारत की स्ट्री का साफर बहुत लंबा लेकिन लेकिन आखिर खार उसने मंजिल को छू लिया है उसने जानूं दिया उसने परिवार चलाया उसने पुरुषों के बीच तेज दौर लगाई और असीम धीरच के साथ अक्सर कुद को हारते हुए लेकिन आकरी बाजी में जीते हुए देखा भारत की स्ट्री के वृड़े में महसागर जैसा धीरच है उसने कुद के साथ कुई बेमानी की शिकायत नहीं की और सिर्फ अपने फैदे के बारे में कभी नहीं सोचा उसने नदियों की तरह सब की बहाई के लिए काम किया है और मुश्किल वक्त में हिमालय की तरह अदिख रही स्ट्री के धैर्य का अंदाज लगाना नमुम्किन है वह आराम को नहीं पैचानती और तक जाना भी नहीं जानती हमारे महांदेश की माह है स्ट्री लेकिन स्ट्री ने हमें सिर्फ जनम ही नहीं दिया है अपने अपने आसों खुनपसीने सीच कर हमें अपने बारे में सोचने लाइक पुद्दिमान और शक्तिशाली भी बनाया है अध्यक्ष महादे श्ट्री का महेंट श्ट्री का गरीमा और श्ट्री के त्याद की पहचान करके ही हम लोग मनुश्यता की परिक्ष में पास ओ सकते अजादी के लराई और नए भारत के निर्मान के हर मोर्चे पर श्ट्री पुरुष के साथ कंदे से कंदा मिला कर लरी है वह उम्मीदों, अकंचाव, तकलीफों और गार के हस्ती के बोज के नीचे नहीं दबी सरोजनी नाइदू, सुचेता क्रिपलानी, अरुना असाफली, विजयलक्ष्मी पंडिट, राजकुमार अमरिट कौर और उनके साथ तमाम लाको लाको महिलाई से लेकर आज की तारिक तक स्ट्री ने कतिन समय में हर बार महात्मा गांदी, पंडिटवारला नेहू, सरदार पतेर, बाबा सहाब बन बेटकर और मुलाना आजाद के सपनों को जमीन पर उतार कर दिखाया है इंदीरा गांदी जी, इंदीरा गांदी जी का व्यक्तित्व इस सिलसिले में एक बहुती रोशन और जिन्दा मिसाल है अध्याक्ष्मा होगे, खुद मेरी जिन्दगी का ये बहुत मार्मिक शान है पहली दफा स्तान्य निकायों में स्त्री की भगिदारी तैक करनेक वाला संविधान संशोडन मेरे जीवन साथी राजीव गांदी जी ही लाए थे जो राज्य सबा में साथ वोतों से गिर गिया था बाद में प्रदान मंत्री पीवी नरसिमराओ जी के नित्रित्व में कांग्रेस सरकार ने ही उसे पारिट कराया आज उसी का नतीज़ा है कि देशबार में देशबार के स्तान्य निकाईयों के जरिये हमारे पास 15 लाग चुनी हुई महीला नेता है राजीव गांडी जी का सपना अभी तक आदा ही पूरा हुआ है इस बिल के पारिट होने के साथ ही वह पूरा होगा अग्रेस पार्टी इस बिल का समार्तन करती है अमें इस बिल के पास होने से कुशी है मागर इसके साथ साथ एक चिंता भी है मैं एक सवाल पोछना चाहती हूँ पिछले तेरा बाग तो